काफी टाइम से कोई एक बढ़िया सी एनिमेटेड मूवी मैं देखना चाह रहा था भाई साहब, जिसके अंदर बढ़िया Animation हो, बढ़िया स्टोरी हो, एक ऐसी एनिमेटेड मूवी मुझे मिल जाए जिसको देखकर मतलब मेरा दिल गार्डन गार्डन हो जाए। फिलहाल इसकी तलाश में, मतलब एक ऐसी एनिमेटेड मूवी की तलाश में मैंने तीन एनिमेटेड मूवी देख ली जो मैं कह सकता हूँ कि काफी ज्यादा बढ़िया रही है, बढ़िया एक्सपीरियंस रहा है उनको देखने का। वीडियो में तो अभी फिलहाल मैं तीनों की तो चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि यार मुझे भी कंटेंट चाहिए ना अलग अलग वीडियोस बनाने के लिए। इस वीडियो में एक ही मूवी जिसका नाम है Ultraman राइजिंग, जो उसके नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया है, जिसकी लेंथ तकरीबन दो घंटे के आसपास है, उसी की चर्चा करने वाले हैं। ये जो Ultraman राइजिंग करके जो मूवी है, Ultraman करके इसकी एक एनिमेटेड सीरीज भी आया करती थी जिसको मैंने बचपन में भी देखा हुआ था, लेकिन उस वक्त मेरे इस सीरीज को लेकर कोई अच्छे ख्यालात नहीं थे, मतलब मुझे इतनी पसंद नहीं आती थी। क्योंकि क्या होता था कि देखने को हमें जो मिलता था कि बड़े बड़े जो राक्षस हैं, राक्षस क्या कह सकते हैं, शैतान, शैतान भी नहीं, जो जानवर कह सकते हो आप इनको, जैसे आपने गोडजिला देखा हो, उस उतने ही साइज के जो जो जायंट्स हैं वो धरती पे आते थे और उनको रोकने के लिए एक Ultraman होता था जो इनको रोकता था। और ऑब्वियसली प्रिडिक्टेबल चीजें होती थी, हाँ उनको वो रोक भी लेता था, उनके बीच में फाइटिंग देखने को मिलती थी, वो भी मुझे इतनी खास पसंद नहीं आती। तो एक ऐसी धारणा मेरे अंदर बन गई थी कि यार ये जो Ultraman है इसकी मूवी और सीरीज बस ऐसे ही होंगी, बोरिंग सी होंगी, कोई कुछ खास नहीं होगा, बस वही प्रिडिक्टेबल स्टोरी हमें देखने को मिलेगी। लेकिन जब इस मूवी का ट्रेलर आया था Ultraman राइजिंग का, फिलहाल मुझे वो काफी ज्यादा पसंद आया था और दिल से इच्छा की थी कि यार ये जब मूवी आएगी तो डेफिनेटली मैं इसको देखूंगा। और हाँ, अब देख लिए तो हम चर्चा करेंगे क्या इसमें अच्छा है, क्या इसमें कमियां हैं। बट फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसकी कहानी हम बात कर लेते हैं। देखो, जैसे अभी मैंने आपको बातों ही बातों में बता भी दिया कि जो एक इसके अंदर में देखने को मिलने वाला है कि बड़े बड़े जायंट जो वो धरती पे आ चुके हैं और इनको रोकने के लिए एक व्यक्ति होता है जिसको मतलब पावर होती है कि वो अल्ट्रा हो जाता है, मतलब बहुत बड़ा। जैसे एंटमैन आपने देखा हो कि आपने देखो बहुत बड़ा हो जाता है, ऐसे ही मतलब एंटमैन छोटा भी होता है और बड़ा भी होता है। ऐसे ही Ultraman है, नाम से ही समझ जाओ यार, अल्ट्रा यानी बहुत बड़ा, अल्ट्रा मैक्स, मैक्स प्रो जो भी है। और जो ये जानवर थे इनको काइजू कहा गया, ऑब्वियसली जापानीज कॉन्सेप्ट है। अब ये जो काइजू है इनको रोकने के जो Ultraman होता था वो इनको रोकता है। और लेकिन कहानी के अंदर जो इस मूवी है, इस मूवी में ये कहानी सिर्फ इतनी ही नहीं दिखाई गई है, इसमें इसके अलावा जो दिखाया गया है कि एक जो काइजू का जो बच्चा है, नहीं बच्चा नहीं बच्ची, एक फीमेल काइजू जो है वो Ultraman को मिलती है और Ultraman को अपना पिता समझने लग जाती है और Ultraman भी कहीं ना कहीं से अपनी बच्ची समझने लग जाता है, समझने लग जाते हैं क्या क्या। लेकिन बाकी की दुनिया इस काइजू के बच्चे को, मतलब बच्ची को, बच्ची को, इस छोटी बच्ची नहीं, इस छोटी बच्ची को, छोटी तो क्या है यार, वो बहुत बड़ी है, इसको कहीं से भी वो प्यार की दृष्टि से नहीं देखती है, उसको यही लगता है कि यार ये शैतान है, राक्षस है, ये बहुत बड़ी जानवर है, काइजू, काइजू ऑब्वियसली काइजू तो होती है, तो वो उस तरीके के उसको नहीं देख पाते हैं। तो अब देखने वाली बात ये होती है इस मूवी के अंदर कि भाई Ultraman और उस बच्ची के बीच का जो रिलेशन है वो कैसे डेवलप होता है और Ultraman इस बच्ची को, जो काइजू की बच्ची है, उसको कैसे वो बचाता है आने वाली प्रॉब्लम से। इन सवालों के जवाब आपको इस मूवी के अंदर मिलेंगे जब आप इस मूवी को ऑब्वियसली देखोगे। तो ये होगी इसकी कहानी की बात। हम बात कर लेते हैं कि मूवी में अच्छा क्या है। देखो, सबसे अच्छी बात या फिर सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट इस मूवी का मैं कह सकता हूं कि वो इसकी स्टोरी है, बहुत अच्छे से उसके ऊपर फोकस किया गया। भाई इसके अंदर वो सब चीजें नहीं देखने को मिलने वाली थी जो मैंने सोचा था। एक डर जो मेरे अंदर था कि यार इसमें जायंट्स आएंगे, बस उनको Ultraman आके रोक देगा, बस उतनी ही कहानी देखने को मिलेगी, प्रिडिक्टेबल चीजें होंगी।
नहीं, इसमें वाकई में बहुत अच्छे से स्टोरी पे डेवलप किया है। दो घंटे यार इस मूवी की लेंथ है, वो कहीं पर भी आपको बोर नहीं करेगी। आप शुरू से लेकर एंडिंग तक इस मूवी के साथ बने रहोगे और आपके अंदर एक इंटरेस्ट, ऐसा एक क्यूरियोसिटी होगी कि आप जानना चाहेंगे कि अब आगे क्या होने वाला है, ये जो जो काइजू की बच्ची है, जो Ultraman है, इनके बीच का रिलेशन कैसे आगे बढ़ेगा। और इमोशनल एंगल भी इसके अंदर रखा गया है कि एक बाप बेटे के बीच की दूरी है वो कब कैसे कम होगी, उनके बीच में कैसे ऐसी वार्तालाप होगी, भाई साहब वो एक दूसरे के साथ आएंगे। ये तमाम चीजें जो है इस मूवी को देखने लायक बनाती हैं। साथ ही साथ इस मूवी की जो Animation है मुझे वो बहुत ज्यादा अच्छी लगी है। मतलब मैंने एक्सेप्ट नहीं किया था कि नेटफ्लिक्स के ऊपर, हालांकि बहुत कम एक एनिमेटेड सीरीज मुझे या मूवीज मुझे देखने को मिलती है नेटफ्लिक्स पर जो काफी सराहनीय होती हैं, जिनको मुझे लगता है कि यार हाँ वाकई में देखना चाहिए, वैसी सीरीज मुझे देखने को मिली। इसके अलावा जो इस मूवी के अंदर एक विलन का जो करेक्टर दिखाया गया है वो भी मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आया, क्योंकि जो उसकी सोच होती है वो जो इनको मारना चाहता है, काइजू को मारना चाहता है, उसके पीछे एक बहुत वैलिड बढ़िया सा एक रीजन दिया गया है कि भाई वो क्यों मारना चाहता है। और जो इसकी एंडिंग होती है, विलन की जब एंडिंग हमें दिखाई जाती है, विलन की क्या, जो इस मूवी की एंडिंग दिखाई जाती है जहां पर हमें विलन देखने को मिलता है, वो भी बहुत बढ़िया एक इमोशनल तरीके से हमारे सामने रिप्रेजेंट किया गया। मतलब इसमें इस मूवी के अंदर कहानी के ऊपर, करेक्टर के ऊपर, Animation के ऊपर बहुत अच्छे से फोकस किया गया। तो ये हो गई इस मूवी की अच्छी अच्छी बातें। अब भाई साहब कोई इसके अंदर कोई कमी नहीं है क्या? हाँ कमी है, जो इसके अंदर फाइटिंग हमें देखने को मिलती है, ऑब्वियसली फाइटिंग इसके अंदर कम रखी गई है, लेकिन जितनी भी रखी गई है वो यार इतनी बढ़िया लेवल की नहीं है। एक एनिमेटेड मूवी है तो यार ऐसा होता है ना कि इसके अंदर आप फाइटिंग तो एक हाई लेवल की चीजें दिखा ही सकते हो ना, कि जो एक आप आ, मतलब लाइव Action मूवी के अंदर नहीं कर सकते, ऑब्वियसली उसके अंदर भी कर सकते हो, लेकिन एक एनिमेटेड के अंदर जो मूवी होती है उनके अंदर काफी आपको फ्रीडम होता है चीजों को बहुत अच्छे से दिखाने का। उस फ्रीडम का इन्होंने सही से यूज नहीं किया, मुझे ऐसा फील हुआ। तो एक इस बिहाफ पे के अंदर जो आपने फाइटिंग सीन है वो थोड़े अच्छे से नहीं दिखाए, उसके बिहाफ पे मैं कह सकता हूँ कि यार हाँ इसका ये एक वीक पॉइंट हो सकता है। बाकी देखो मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा एट आउट ऑफ टेन। हाँ हिंदी डबिंग की बात करें तो काफी बढ़िया हिंदी डबिंग मुझे लगी। इसके अलावा बच्चे इस मूवी को बेशक देख सकते हैं, कोई भी मार काट तो इसके अंदर नहीं है। हाँ एक थोड़ी बहुत Comedy भी रखी गई है, स्टार्टिंग से लेकर आखिर तक आपका इंटरेस्ट इसके अंदर बना रहेगा। तो ये था आज का review. आप लोगों ने अगर ये मूवी देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी तो बेशक आप इसको एक बार ट्राई जरूर कर सकते हैं, अपनी Family के साथ इसको देख सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।